तो स्टूडेंट्स, मैं ना पूरी वीडियो एक्सप्लेन करने से पहले यहाँ पे आपके लिए एक बहुत अच्छी गोल्डन अपॉर्चुनिटी लेके आया हूँ। आप में से काफ़ी सारे लोगों ने स्टॉक मार्केट, शेयर बाज़ार का नाम डेफिनेटली सुना होगा और जब कभी हम पैसे कमाने की बात करते हैं तो हम शेयर बाज़ार या स्टॉक मार्केट को बिल्कुल भी नहीं भूल सकते। अब आपके मन में आएगा कि शेयर बाज़ार, तो यस आप इंटरेस्टेड भी होंगे। तो यहाँ पे अगर मैं आपसे बात करूँ बेसिक टू एडवांस के सारे कॉन्सेप्ट की, मैं बात करूँ आपके फंडामेंटल और टेक्निकल एनालिसिस की, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन, वो सारी नॉलेज आपको फ्री ऑफ कोर्स, पूरा का पूरा कोर्स मिलने वाला है। पूरी की पूरी लाइव स्ट्रीम पे आपको यहाँ पे हम सिखाने वाले हैं हमारे डिफरेंट चैनल, दूसरे चैनल पे S to B, small to big traders पे। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं स्टॉक मार्केट के अंदर बेसिक टू एडवांस सारी चीज़ें फ्री, यस बिल्कुल फ्री सीखने के लिए, तो लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे क्लिक करके चैनल को ज़रूर यहाँ पे जाके सब्सक्राइब करें, जहाँ पे हम लाइव आके डेली आपको सारी चीज़ें सिखाएंगे। लाइव आने का टाइम आपको मॉर्निंग में मिलेगा नाइन टू इलेवन थर्टी, तो डेली ढाई घंटे हम उस चैनल पे आपके लिए अवेलेबल रहेंगे कैसे स्टॉक मार्केट से पैसा कमाया जाता है, जहाँ पे हम स्टॉक बाय भी करेंगे, परचेज भी करेंगे, सेल भी करेंगे और सारी चीज़ें आपको फ्री ऑफ कॉस्ट सिखाई जाएगी। लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे है, चैनल आप पीछे देख भी चुके हैं, इस लुक लाइक this, तो प्लीज़ आप इस चैनल को फॉलो कर सकते हैं अगर आप स्टॉक मार्केट और शेयर बाजार सीखना। तो welcome back to JVR दोस्तों, आज की जॉब अपडेट यूट्यूब की हिस्ट्री की सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है। अब आप कहोगे ऐसा क्या अपडेट मिलने वाला है? आपने यूट्यूब की दुनिया में एक नाम तो डेफिनेटली सुना होगा, mrbeast. I know काफ़ी सारे लोगों ने सुना हुआ है, पर काफ़ी सारे लोग हैं जिन्होंने नहीं सुना। तो यहाँ पे आप सर्च करिए mrbeast या सर्च करिए यूट्यूब नंबर वन चैनल, आपको नेम आ जाएगा। कहते हैं कि यूट्यूब की अगर सिर्फ अर्निंग अर्निंग की बात करें mrbeast की, तो वो इन्हें सिंगल डे भी लैम्बोर्गिनी परचेज कर सकते हैं, इतनी अर्निंग है उनकी यहाँ पे। अब आप कह रहे होंगे कि मैं दूसरे YouTube channel के बारे में आपको क्यों शेयर कर रहा हूँ, क्योंकि आज अपॉर्चुनिटी है इसी चैनल के साथ आपके जुड़ने के लिए, एक ऑफिशियली जॉब अपडेट के साथ। तो यस, आज की जॉब अपडेट निकली है mrbeast के YouTube channel से, आप जुड़ सकते हैं, इनके यहाँ पे आप जॉब कर सकते हैं। I know काफ़ी सारे लोगों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा कैसे अप्लाई करना है, किस तरीके से ऑफिशियली अप्लाइड करना है, क्या सैलरी पैकेज होगा, इतने बड़े यूट्यूबर के साथ जुड़ रहे हैं तो क्या-क्या टर्म्स कंडीशन होंगी, क्या रिक्वायरमेंट्स की डिमांड करी गई होंगी। I know वो सब आप जानना चाहते हैं और वो सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में डिटेल में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूं विद ऑफिशियली वेबसाइट। तो सबसे पहले पहला टास्क जो आपको करना है, वीडियो को लास्ट तक देखना है, क्योंकि आप काफ़ी सारे क्वेश्चन रेज करते हैं और वो सारे क्वेश्चनों के जवाब कहीं ना कहीं इसी वीडियो में लास्ट तक आपको मिल जाएंगे। सेकेंड पार्ट क्या है, आपको जब जॉब को समझ लें उसके बाद अप्लाई भी करना है। वीडियो देखने से जॉब नहीं मिलती, वीडियो देखने के बाद जॉब को अप्लाई करने से जॉब मिलती है। क्लैरिटी है। तीसरी बात, अप्लाई करने का जो तरीका है, प्रोसीजर है, या आपका सीवी है, आपका रिज्यूमे है, वो अच्छा होना चाहिए। अच्छा मतलब अपडेटेड, अपडेटेड के साथ अकॉर्डिंग टू जॉब के डिस्क्रिप्शन के होना चाहिए। क्लियरिटी है। चलिए इन तीनों चीज़ों को इसी वीडियो में हम समझते हैं आपके एक लाइक के साथ। तो फाइनली हम अपने स्क्रीन पे आ चुके हैं, जहाँ पे आप देख सकते हैं टॉप पे mrbeast का लोगो है, current opening at mrbeast। तो 41 जॉब्स निकली हैं। अब आपके मतलब की जो जॉब्स है आप उसको टारगेट करेंगे। काफ़ी सारी जॉब्स हैं, आप थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इंडिया में है आपकी लैंग्वेज कोऑर्डिनेटर की जॉब जो आपके मतलब की होने वाली है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपका इस टाइप का इंटरफेस ओपन हो जाएगा, जहां पे इस लैंग्वेज कोऑर्डिनेटर इंडिया के अंदर जॉब है उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। क्लियरिटी है कि आप यहाँ पे पहुँचेंगे कैसे, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, कहाँ कहाँ क्लिक करना है, क्यों क्लिक करना है, सारी इन्फॉर्मेशन मैं आपको शेयर कर चुका हूँ। अब थोड़ा सा यहाँ पे इस पेज को डिटेल में डिस्क्राइब करूँगा जिससे आप समझ पाएँ क्या जॉब है, किस तरीके से आपको ये जॉब मिल सकती है। सबसे पहले तो यहाँ पे अबाउट द जॉब बताया गया है, लैंग्वेज कोऑर्डिनेटर इंडिया के बारे में बताया गया है, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ बताई गई है, रिक्वायरमेंट बताई गई है, एडवांटेज बताए गए हैं, हैव नाइस टू हैव मतलब जो आपको मिलेंगे, लोकेशन आपकी रिमोट है मतलब yes it is a work from home, जैसे कि आपने टॉप के टाइटल पे भी देखा, and primary location base in India, तो मतलब अगर आप इंडिया के किसी भी स्टेट किसी भी विलेज से बिलोंग करते हैं आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। और आपको मैं एक चीज़ और बताऊँ कि जो एक क्वालिफिकेशन बैरियर होता है ना, यहाँ पे वो बिल्कुल नहीं है। अगर आपको बीटेक नहीं करी तो भी आप Job Apply कर सकते हो, आपने बीकॉम नहीं करी तो भी आप Job Apply कर सकते हो। मतलब अग-, आपकी कोई भी क्वालिफिकेशन है या नहीं है, इस जॉब पे वो बिल्कुल भी डिपेंड नहीं करती। सिर्फ डिपेंड करते हैं लैंग्वेज। जैसे लैंग्वेज कोऑर्डिनेटर, अगर मैं आपको सिंपल भाषा के अंदर बताऊं तो सिंपल भाषा के अंदर जो mrbeast है ना, वो अपने कंटेंट को शूट करते हैं, रिकॉर्ड करते हैं सारा इंग्लिश के अंदर। वो इंग्लिश जो वहाँ पे आपके यूएस के अंदर, यूके के अंदर यूज़ होती है। अब ऑडियंस इंडिया की भी है, ऑडियंस चाइना की भी है, ऑडियंस इंडिया में मल्टीपल लोकेशन भी है, जैसे कि साउथ की ऑडियंस है जो अपनी फेवरेबल लैंग्वेज में सुनना चाहती है, गुजरात की ऑडियंस है जो गुजराती लैंग्वेज में सुनना चाहती है। तो आप देखते हैं इंडिया की ऑडियंस वो कंटेंट तो कंज्यूम करना चाहती है, मतलब देखना चाहती है, बट अपनी लैंग्वेज में। और आप सभी लोग वही काम करेंगे, आप उनके पर्टिकुलर कंटेंट को, ओरिजिनल कंटेंट को ट्रांसलेट करेंगे उस लैंग्वेज के अंदर जो आपको आती है। तो yes, it is a translator job. For example, अगर आप कोलकाता से बिलोंग करते हैं, ठीक है, आपको बंगाली भाषा आती है, तो आप उसको कन्वर्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल, आप हिंदी की बात करते हैं, आपको हिंदी लैंग्वेज आती है, mrbeast ने शूट करा, कंटेंट करा, अब आप क्या करेंगे, उसी चीज़ को हिंदी लैंग्वेज में कन्वर्ट करेंगे। क्लियरिटी है, कन्वर्ट करेंगे, वही कंटेंट फिर आपका YouTube की दुनिया में हिंदी में आपको दिखाया जाएगा, दुनिया उसको देखेगी और आवाज़ आपकी होगी, जो लैंग्वेज है वो आपकी होगी। तो ये है आपका काम। अब इसी चीज़ को अच्छे से डिस्क्राइब करके यहाँ पे लिखा गया है, वो भी हम थोड़ा समझ लेते हैं। जैसे तो यहाँ पे इसको हम स्टार्ट करते हैं अबाउट द जॉब के बारे में, जो मैंने आपको बताया वही चीज़ इंग्लिश में लिखी हुई है। लैंग्वेज कोऑर्डिनेटर की जॉब रहेगी, लोकलाइजेशन रहेगी, इंग्लिश क्रिएटिव एसेट्स रहेगा such as video, title, description, जिसको आपको ट्रांसलेट करना पड़ेगा। You will the produce सब टाइटल्स आप प्रोड्यूस करेंगे, ट्रांसक्रिप्ट करेंगे into the language and the play the crucial role in our team success. In additional you have to a brand ambassador भी आप बनेंगे यहाँ पे फॉर our global audience के लिए, जिसमें रिस्पॉन्सिबिलिटी जो आपके कंधों पे डाली जाएगी, जो आपको फुलफिल करनी है, जिसके अंदर ऑप्टिमाइजेशन ट्रांसलेशन रहेगा, अडेप्टिंग रहेगी, dubbing and localization for the English source video. तो अगेन उसी चीज़ को लिखा गया है, इंग्लिश की सोर्स वीडियो को, उस पर्टिकुलर वीडियो को आपको डबिंग करनी है। Selectorize and refine voice cast for to ensure they match the English source video. इसे जस्ट सिंपल भाषा में बोलूँ लिपसिंग, तो जिस तरीके से इंग्लिश में बोला जा रहा है उसी तरीके से आपने उसको ट्रांसलेट करा है, ठीक है। New technologies enhance dub content, तो आपको कंटेंट को डब भी करना रहेगा। मैनेजिंग करनी है first and production and quality control of the dub content. तो मतलब ऐसा नहीं है सिर्फ डब करना है, उसकी क्वालिटी को भी इंश्योर करना है कि जो डबिंग हुई है वो सही तरीके से हुई है, वो वॉइस पर्टिकुलर मैच कर रही है, वो पॉइंट टू पॉइंट मैच कर रही है, नहीं कर रही, ठीक है। तो ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। अगर ये सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज निभानी है तो कुछ स्किल सेट या कुछ रिक्वायरमेंट्स होनी चाहिए आपके अंदर, उसको समझते हैं। तो यहाँ पे पर्टिकुलर आपके पास सर्टिफिकेशन कंप्लीट होना चाहिए C one plus English, C one Tamil, Telugu, Malayalam, Marathi, Punjabi, किसी में भी, अब ये सारे नहीं, किसी एक में भी चलेगा, ठीक है। एक से तीन साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए ट्रांसलेशन के अंदर, ठीक है। एडप्शन एंड डबिंग से रिलेटेड आपका होना चाहिए। अब I know काफ़ी सारे लोगों के मन में क्वेश्चन आ रहा होगा, सर ये सर्टिफिकेशन क्या है? बेसिकली आप जब ये लैंग्वेज सीखते हैं कहीं से भी, तो आप यहाँ पे टेस्ट देते हैं जो कि ऑल ओवर इंडिया लेवल पे होता है, और वो जैसे आप टेस्ट क्लियर करते हैं उनके डिफरेंट लेवल होते हैं। तो आपका टेस्ट सी वन वाला जो सर्टिफिकेशन टेस्ट है वो कंप्लीट होना चाहिए। अगर आपके पास सर्टिफिकेट है, यस, तभी आप इस जॉब को अप्लाई कर पाएंगे। फॉर एग्जांपल आपको पंजाबी आती है, ठीक है, पर you have any proof? अब आपको अगर मैं बोल के दिखा सकता हूँ, लिख के दिखा सकता हूँ, ठीक है, पर अगर जॉब चाहिए तो सर्टिफिकेशन की नीड होती है जो यहाँ पे मेंशन है। साथ में आपके पास एक्सपीरियंस भी होना चाहिए। मैंने स्टार्टिंग से आपको बोला कि ये जॉब काफ़ी अच्छी सैलरी आपको देगी, तो एक्सपीरियंस इज मैंडेटरी। फ्रेशर हैं अगर, तो अगर आपके पास सर्टिफिकेशन है एक बार ट्राई करके देख लीजिए, अप्लाई करके, बट एक्सपीरियंस को फर्स्ट प्रायोरिटी मिलेगी। क्लैरिटी है। उसके बाद दो तीन चीज़ें और लिखी हैं जो आप पढ़ सकते हैं। Then after यहाँ पे लिखा हुआ advantage and nice to have, मतलब अगर ये चीज़ें आपको आती हैं, अगर जो मैं बताने वाला हूँ, तो आपके सिलेक्शन के chances two to three times increase हो जाएंगे। जिसमें पहली चीज़ है, अगर आपको यहाँ पे localization, production and post production, अगर आपको प्रोडक्शन हाउस के बारे में पता है तो यहाँ पे आपके जॉब मिलने के चांसेस टू टाइम्स या थ्री टाइम्स इंक्रीज हो चुके हैं। एंड अगर आपको video editing, audio editing tool के बारे में पता है, आपको voice production, voice over production हो गया, डबिंग के बारे में पता है, आप ऑलरेडी यहाँ काम कर चुके हो टूल से रिलेटेड, तो आपके सिलेक्शन के चांसेस और इंक्रीज हो जाएंगे। अगर आपको इंटरेस्ट है तो ये आप फॉर्म देख सकते हैं, इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं, कुछ पर्टिकुलर क्वेश्चन के आंसर कर सकते हैं, फाइनली आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपका यहाँ पे प्रोफाइल शॉर्टलिस्टेड होती है तो with in one to two week के अंदर आपको मेल आ जाएगी। सो I hope so आपको ये कंटेंट पसंद आया होगा, आपको ये जॉब अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो डेफिनेटली अप्लाई करें और मैं सचिन चौहान आपसे मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो के नेक्स्ट कंटेंट में। But till then keep learning, keep growing and keep watching JBR।